सब्सक्राइब कीजिए AS fashion designer YouTube channel को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे।
लेंथ ग्यारह इंच, ब्रेथ साढ़े सात इंच। इसको इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है। जिस साइड ये हमारी क्लोज है, इस साइड से जितना भी आप गले की ब्रेथ पहनते हैं, ढाई इंच या तीन इंच, उतने पर हमें निशान लगा देना है। यहाँ से हमें सात इंच, यहाँ से आधा इंच तक ये लाइन ड्रॉ कर देनी है। यहाँ से हमें चार इंच तक लाइन ड्रॉ कर देनी है सीधी। उसके बाद हम इस लाइन को हम यहाँ से यहाँ मिला देंगे। यहाँ से हमें डेढ़ इंच तक लाइन ड्रॉ करनी है। उसके बाद हमें इस तरह से तिरछी लाइन बना देनी है। अब यहाँ से हम एक एक इंच। इसके बीच की दूरी पाँच इंच होनी चाहिए और इस पर हमें यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। आधा इंच एक्स्ट्रा कपड़ा रखना है। इस तरह से फोल्ड करके यहाँ पर हमें सिलाई लगा लेनी है। इसको हम अंदर की तरफ पलट लेंगे और यहाँ पर हम तुरपाई कर लेंगे। ये मैंने एक पट्टी काटी हुई है, इसकी लेंथ साढ़े चार इंच और ब्रेथ है तीन इंच। और इस पर ये ट्रायंगल लगाने के लिए मैंने कटिंग की हुई है।
तीन इंच चौड़ाई है और तीन इंच लंबाई है। इस तरह से मैंने ये कटिंग की है दोनों कलर की। अब सबसे पहले हम यहाँ पर इसको फोल्ड करके एक फोल्ड और करेंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। सिलाई हो चुकी है। अब इसको हमें इस तरह से फोल्ड करना है, उसके बाद एक फोल्ड और करना है और इस तरह से रख करके हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है। इस तरह से ये बन चुका है। अब ये जो हमारा kurti है, इसमें ये जो गला है, इसको हमने इस तरह से डबल फोल्ड में कर लेना है और यहाँ पर हमें निशान लगा लेना है इस तरह से, और इसके नीचे हम इस तरह से रख लेंगे और यहाँ से हम सिलाई लगाते हुए लाएंगे और इस तरह से यहाँ पर हमें सिलाई लगानी है। इस तरह से ये सिलाई हो चुकी है। अब यहाँ पर हमें लेस लगानी है। इस तरह से रखेंगे, लेस के दोनों साइड हमें सिलाई लगानी है और इस तरह से रखते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। ये दोनों साइड सिलाई हो चुकी है। इस तरह से आप इजीली गला बना सकते हैं। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए, आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। Thank you.